जाम ग्राम पंचायत द्वारा परिसर में हो रहे मुरुम के अवैध खुदाई के विरोध में सरपंच सचिन गावंडे द्वारा संबंधित अधिकारियों पर कार्रवाई की मांग की गई। मांग पूरी न होने पर आंदोलन की चेतावनी दी गई। जाम यह गांव वर्धा जिला से जाने वाले राष्ट्रीय महामार्ग सात पे समुद्रपुर तालुका के क्षेत्र में आता है। यह मुख्य आवागमन चौराहे का गांव है। यहाँ पे इंडस्ट्रियल वसाहत होने से यहाँ की जनसंख्या तेजी से बढ़ रही है। इस वजह से जाम शिवार में अवैध धंधे भी जोरों से बढ़ रहे हैं। जाम ग्राम पंचायत का परिसर बड़ा होने से महसूल तथा वन विभाग का परिक्षेत्र में जमीन का परिसर बड़ा होने से यहाँ से बड़े पैमाने पर अवैध रूप से मुरुम उत्खनन हो रहा है। इस परिसर से अवैध तरीके से मुरुम चोरी का प्रमाण बढ़ा है और गांव के आजू बाजू के परिसर में बड़े बड़े खड्डे अवैध मुरुम चोरी से पड़ गए हैं। इसके रहते सामान्य जनता और किसानों को बड़ी समस्या का सामना करना पड़ रहा है। सरकारी नियमानुसार 10 फुट के ऊपर उत्खनन बंदी होने के बाद भी सरकारी नियमों का उल्लंघन करके मुरुम चोरी हो रही है। मुरुम माफिया की ओर से अवैध रूप से मुरुम चोरी होते हुए भी इन पे संबंधित अधिकारी कोई कार्रवाई करते नहीं दिख रहे हैं। ऐसा लगता है कि मुरुम माफिया को अभय दिया गया है। संबंधित प्रकरण में शामिल अधिकारी के खिलाफ कार्रवाई की मांग जाम ग्राम पंचायत सरपंच सचिन गावंडे इन्होंने अपने ज्ञापन में की है।
ते कोणाकोणाला दिला?
मी निवेदन जिल्हाधिकारी व महसूल मंत्री यांना निवेदन पाठवलं आहे. कारण आमच्या जाम या गावाचा परिसर फार मोठा आहे आणि आजूबाजूनं वन विभाग व महसूलच्या जमिनी आहे आणि त्या म- त्या जमिनीमधून फार मोठ्या प्रमाणात मुरमाचं उत्खनन होत आहे आणि नियम सगळे नियम धाब्यावर धरून या व- म- इथे म- उत्खनन होऊन राहिलं आहे. यावर शासनाने लवकरात लवकर कारवाई करावी अशी आमची ग्रामपंचायततर्फे मागणी आहे. नाही, अजूनपर्यंत तर याच्यावर कोणतीच कारवाई झाली नाही आहे आणि लगेच जर कारवाई झाली नाही तर याच्यावर मग ग्रामपंचायत वेगळ्या पद्धतीनं आंदोलन करेल.
बीसीएन न्यूज के लिए समुद्रपुर से प्रमोद वैद्य की रिपोर्ट।